Hello guys, welcome back to my channel. तो मेरे आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं प्राइमर के बारे में कि प्राइमर क्या होता है, कितने टाइप के प्राइमर होते हैं और प्राइमर के टेक्सचर कितने होते हैं। तो हो सके तो वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं लास्ट में आपको ये भी बताऊंगी कि कौन सी स्किन वालों को कौन सा प्राइमर यूज़ करना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि प्राइमर क्या होता है। प्राइमर जो होता है ना, वो हमारे फाउंडेशन का एक बेस होता है जो हमारी स्किन को इवन बनाने में हेल्प करता है। वो आपके ओपन पोर्स को मिनिमाइज़ करता है और जितने भी दाग होते हैं, पिगमेंटेशन होती है या फाइन लाइन्स होती है ना, वो उसको अच्छे से ब्लर आउट करता है। इससे हमारी स्किन एकदम स्मूथ हो जाती है, जिससे इसके बाद अगर हम फाउंडेशन, बीबी क्रीम या जो भी अप्लाई करेंगे ना, वो अच्छे से ईजीली अप्लाई होगा। तो बेसिकली क्या है कि प्राइमर जो है ना, वो हमारी स्किन और फाउंडेशन के बीच में एक लेयर खड़ी कर देता है, जिससे हमारी जो स्किन है वो सेफ रहती है। इससे आपका जो मेकअप है वो भी लॉन्ग लास्टिंग बनता है। और इसीलिए आपको कभी भी प्राइमर को स्किप नहीं करना है। हम लोग सोचते हैं कि प्राइमर खरीदने की जगह हम अच्छा सा फाउंडेशन खरीद लें, लेकिन प्राइमर को कभी भी स्किप नहीं करना चाहिए गाइस। तो अब हम बात करते हैं कि कितने टाइप के प्राइमर होते हैं। एक होता है ऑयल बेस्ड प्राइमर, एक होता है वाटर बेस्ड प्राइमर, एक होता है क्रीम बेस्ड प्राइमर और एक होता है मिनरल बेस्ड प्राइमर। तो गाइस, जो ऑयल बेस्ड प्राइमर होता है ना, वो ड्राई स्किन वालों के लिए परफेक्ट होता है। ये थोड़ा सा शाइनी होता है। जिसकी भी ड्राई स्किन होती है ना, उन्हें ऑयल बेस्ड प्राइमर यूज़ करना चाहिए। और जो क्रीम बेस्ड प्राइमर होता है उसे नॉर्मल स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं या फिर ड्राई स्किन वाले यूज़ कर सकते हैं। तो नेक्स्ट है वाटर बेस्ड प्राइमर। तो ये जो प्राइमर होता है ना, उसे ऑल स्किन टाइप वाले यूज़ कर सकते हैं और स्पेशली इसे Oily skin वाले यूज़ कर सकते हैं। Oily skin वालों के लिए वाटर बेस्ड प्राइमर परफेक्ट होता है। लास्ट में है मिनरल बेस्ड प्राइमर। तो जो मिनरल बेस्ड प्राइमर होता है ना, वो ऑल स्किन टाइप के लिए परफेक्ट होता है, लेकिन स्पेशली जिनकी स्किन सेंसिटिव है वो लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि प्राइमर के टेक्सचर कितने होते हैं। तो गाइस, प्राइमर के दो टेक्सचर होते हैं। गाइस, एक होता है मैट और दूसरा होता है शाइनी। तो मैट प्राइमर होता है ना, वो मैट लुक देता है। Oily skin वालों के लिए मैट प्राइमर परफेक्ट होता है। वैसे अगर आपकी स्किन कॉम्बिनेशन है तो आपको मैट वाला प्राइमर यूज़ करना है। दूसरा है शाइनी। तो शाइनी प्राइमर होते हैं ना, उसमें शाइन के ऐसे पार्टिकल्स होते हैं जिसके आपकी स्किन में एक शाइन आ जाती है। तो जिनकी स्किन ऑयली है ना, उसे ये वाला प्राइमर यूज़ नहीं करना चाहिए। Oily skin वाले इसे अवॉइड करें। तो अब हम बात करते हैं कि आपकी स्किन के हिसाब से आपके ऊपर कौन सा प्राइमर जाएगा। तो सबसे पहले मैं बात करूंगी जिनकी स्किन ऑयली है, कॉम्बिनेशन है और जिसे एक्ने की प्रॉब्लम है, उन लोगों को यूज़ करना है Colorbar का परफेक्ट मैच प्राइमर। दूसरा आता है रेवलॉन का photo ready primer and third number पे आता है लोरियल का बेस मैजिक प्राइमर। तो ये सारे प्राइमर जो है वो ऑयली या Combination Skin वालों के लिए परफेक्ट है, क्योंकि ये सारे जो प्राइमर है वो मैट लुक देते हैं और ऑयली और कॉम्बिनेशन वालों के लिए ये परफेक्ट है। अब हम बात करेंगे ड्राई स्किन वालों के लिए। उन्हें यूज़ करना है लैक्मे का एब्सोल्यूट ब्लर परफेक्ट प्राइमर।
ये ड्राई स्किन वालों के लिए एकदम परफेक्ट है। आप किसी से भी पूछ लेना, अगर आपकी स्किन ड्राई है ना तो आपको ये वाला प्राइमर ज़रूर यूज़ करना है। अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो आप इनसाइट का three in one primer use कर सकते हैं। अब आपको समझ आ गया होगा कि आपकी स्किन के अकॉर्डिंग आपको कौन सा प्राइमर यूज़ करना है। नेक्स्ट मैं बात करूँ आपको प्राइमर कैसे अप्लाई करना है, वो भी मैंने आपको बता दिया है। सबसे पहले आपको सी टी एम कर लेना है, उसके बाद ही आपको प्राइमर को अप्लाई करना है। सी टी एम मतलब कि सी मतलब कि आपको सबसे पहले क्लिनजर यानी कि आप कोई भी फेस वॉश या क्लिनजर यूज़ कर सकते हैं। टी मतलब कि आपको टोनर का यूज़ करना है, अगर आपके पास टोनर नहीं है तो आप रोज़ वाटर का यूज़ कर सकते हैं। एम यानी कि मॉइस्चराइज़र, आपके पास कोई भी मॉइस्चराइज़र हो आपको उसको लगाना है। दो तीन मिनट आपको वेट करना है, देन आपको प्राइमर को अप्लाई करना है और उसके बाद ही आपको अपने फाउंडेशन को अप्लाई करना है। तो आई होप आप सबको समझ आ गया होगा कि आपको प्राइमर कैसे यूज़ करना है, प्राइमर क्या होता है और आपकी स्किन के अकॉर्डिंग कौन सा प्राइमर जाएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। And thank you so much for watching my video. तो बहुत ही जल्द मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।